हाई दोस्तों मैं रशना त्यागी फ्रम्मेंट्पैनेट.िन आज मैं आपसे सेयर करूंगी सुबह जल्दी उठने के फायदे दोस्तों हमें से अक्सर लोग सुबह जल्दी उठना चाहते हैं और मॉर्निंग का नैचुरल ब्यूटी इंज्वाए करना चाहते हैं और कोसिस भी करते हैं ऐसा नहीं है सुबह जल्दी उठते हैं बट कुछी दिनों बाद हमें आलस आने लगता है क्योंकि हम फायदा देखना शुरू कर देते हैं रिजल्ट नहीं आता है जल्दी से, तो हमें लगता है कि कोई फायदा नहीं हो ना, इसलिए हम फिर से डेली लेट उठने लगते हैं, उसे फॉलो करने लगते हैं, लेकिन दोस्तों ऐसा नहीं है, जैसा कि हम सभी जानते हैं, सुबह सुबह उठना हर तरीके से फायदे मंद ह होता है, और बहुत ही फायदे मंद होता है हमारे हेल्थ और फिटनेस के लिए, फिर भी हम अपने चंचल मन की सुनते हैं, आलस करते हैं, और सुबह जल्दी उठने के फायदों से बन्चित रह जाते हैं, दोस्तों हमें ऐसा नहीं करना चाहिए, प्रैक्टिस करना चाहिए क्योंकि सुबह सुबह उठना हमारे health और fitness के लिए हर तरीके से फायदे मन्द होता है हम exercises वगर कर पाते हैं अपने लिए time दे पाते हैं तो दोस्तों हमें चरूर करना चाहिए ये अपने health और fitness के लिए तो आईए देखते हैं कि क्या क्या benefits से सुबह जल्दी उठने के फायदा नमबर एक सुबह का समय बहुत ही सांत और सुकून भरा होता है सुबह के हवा में oxygen की मातरा बहुत जादा होती है दोस्तों सुबह सुबह एक अलग सा cooling effect होता है हमारे पूरी body और mind पे फायदा नमबर दो सुबह जल्दी उठने से हमें जल्दी फ्रेस होने के आदत पड़ जाती है और हम बहुत ही हलका और relaxed मैसुस करते हैं फूल दे दोस्तों सुबह का time best time होता है अपने लिए quality time देने का क्योंकि हम morning walk, yoga, meditation, cycling और भी कही तारह की exercises को practice कर सकते है ताकि हम healthy and fit रहे पाएं फायदा नमबर तीन सुबह जल्दी उठने से हमें जल्दी fresh होने के आदत पड़ जाती है और हमें काफी हलका मैसूस होता है हमारा mind काफी relax होता है क्योंकि हमें इस बात की tension बिल्कुल नहीं रहती कि हमें fresh होना है नहाना है, breakfast करना है office के लिए ready होना है वगरा वगरा हमाय पास बहुत time होता है हम अपने लिए time देने का और फिर हम full day relax होते है हमारा mind relax होता है फायदा नमबर चार दोस्तों सुबह का time में pollution बहुत कम होता है और सबसे बड़ी बात सुबह सुबह का environment natural music से भरा होता है जैसे कि चिडियों की चहचाहट पेड़ों की सरसराहट जिसे हम पूरी तरीके से enjoy कर पाते है फायदा नमबर पाँच सुबह जल्दी उठने से हम full day relax feel करते हैं क्योंकि हमें थकान का एसास नहीं होता है हम full day active रहते हैं खुस रहते हैं और हमारे काम करने की चमता भी बढ़ती है हमारा depression भी कम होता है stress level कम होता है जिससे कि हम काफी खुस और तरो ताजा मैसूस करते हैं दोस्तों फायदा नमबर छे सुबह जल्दी उठने से हम जल्दी फ्रेस होते हैं exercise करते हैं जिससे कि हमें भूक भी टाइम पे लगती है और जल्दी लगती है इसकी वज़ा से हम अपना breakfast, lunch और डिनर टाइम पे करते हैं जो कि हमारे health और fitness के लिए बहुत ही जरूरी है फायदा नमबर साथ, दोस्तों सुबह जल्दी उठने से हमारा sleeping pattern भी normal हो जाता है क्योंकि हमें रात में जल्दी नीद आती है हम sound sleep ले पाते हैं इसकी वज़े से हम अगली सुबह फिर से जल्दी उठने में सच्चम हो पाते हैं दोस्तों sleeping pattern normal होने से हमारी कई सारी मांसिक तनाव संबंधित बिमारियां भी धूर होती हैं हम fresh रह पाते हैं relax रह पाते हैं और लंबे समय तक youthful दिखते हैं क्योंकि हमारी aging भी slow हो जाती है फायदा नमबर आठ दोस्तों सुबह का हवा जो होता है बहुत ही स्वास्थे वर्दक होता है जो कि हमारी कई सारे बिमारियों को सही करने में मदद करता है और हमें कई सारे रोगों से दूर भी रखता है दोस्तों फायदा नमबर 9 सुबह जल्दी उठने से तो हम अपने लिए time दे ही पाते हैं physical activity के लिए और सबसे बड़ी बात हमें अपना general knowledge भी बढ़ाने का time मिलता है क्योंकि हम paper पढ़ पाते हैं और सबसे बड़ी बात हमें अपने family members को time देने का समय मिलता है जिससे की हम अपने सारे family members को time दे पाते हैं और उसकी वज़े से पूरे घर में एक खुशी का महाल रहता है और सब के बीच जो communication gap होता है वो भी कम होता है सब खुश रहते हैं दोस्तों सुबह उठना थोड़ा मुस्किल तो है बट इतना भी नहीं कि हम ना कर पाएं क्यूंकि दोस्तों सुबह से लेकर साम तक जो हमारा डेली रूटीन होता है हमारा हेल्थ और फिटनेस पूरी तरीके से उसी पे डिपेंड होता है इसलिए हम अपने हेल्थ और फिटनेस के लिए तो इतना जरूर करना चाहिए दोस्तों ये थे कुछ सुबह जल्दी उठने के फायदे जो मैंने आप से सियर किये दोस्तों इस तरह की कई सारी छोटी छोटी छीज़े होती है जिसे हम फॉलो नहीं करते हैं और इसकी वज़े से हमें कई सारी प्रब्लम्स हो जाती है तो इन शुटी शुटी चीजों को अच्छी चीजों को अच्छी आदतों को हमें अपने डेली लाइफ में जरूर इंख्लूट करना चाहिए और इसका पूरा फायदा उठाना चाहिए तो दोस्तों कैसा लगा आपको ये वीडियो जैसा भी लगा हो अपने comment जरूर लिखे and don't forget to like, share and subscribe bye, have a beautiful day